आज हम लोग बात करेंगे blogging के लिए पीसी या laptop requirements के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है KRIPESH Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ, blogging और होस्टिंग रिलेटेड वीडियोस भी बनाए हैं। तो आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि अगर आपको blogging करनी है तो कौन से PC Specs आप लोगों को चूज़ करने चाहिए। देखो, करने को तो मोबाइल में भी हो जाता है, बट अगर आपको वो एफिशिएंटली करना है, मोबाइल में जो शायद से आधे घंटे में हो रहा है वो आपके laptop में पाँच मिनट में हो सकता है। तो अगर आपको एफिशिएंटली काम करना है, blogging सीरियसली करनी है, तो आपको कुछ स्पेक्स चाहिए रहते हैं, कुछ अच्छे स्पेक्स चाहिए रहते हैं अपने laptop में, अपने पीसी में। आज मैं उसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस करूँगा कि आपको कौन से स्पेक्स के ऊपर इन्वेस्ट करना चाहिए और कौन सी ऐसी चीज़ें जिस पे आप लोग यहाँ पर इन्वेस्ट नहीं भी करोगे तो भी चल जाएगा। तो बिना किसी डिले के शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करता हूँ Processor के लिए। Processor में यहाँ पर आपको आई फाइव टेन जनरेशन लेना चाहिए at least as of twenty twenty one. It's a good processor, blogging में आपका काम इससे हो जाएगा। RAM की बात करूँ तो RAM जितनी ज़्यादा हो उतनी अच्छी, लेकिन मिनिमम यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आठ G B D D R four आपको लेनी ही चाहिए, क्योंकि जब आप लोग blogging करोगे तो आप लोग यहाँ पे क्रोम का बहुत ज़्यादा यूज़ करोगे, आप लोग रिसर्च यहाँ पे बहुत ज़्यादा करोगे, आप लोग खूब सारे यहाँ पे ऑनलाइन टूल्स भी यूज़ करोगे जैसे कि कैनवा। तो आप लोग यहाँ पे बहुत सारे टैब्स ओपन करने वाले हो और जब आप लोग बहुत सारे टैब्स ओपन करोगे तो आपको RAM की रिक्वायरमेंट रहेगी। Storage की बात करूँ तो आपके पास एक एस एस डी होनी चाहिए, साटा हो या एन वी एम ई हो वो आप लोग डिसाइड कर सकते हैं। एन वी एम ई थोड़ी महंगी आती है, थोड़ी फास्ट चलती है, लेकिन अगर अभी आप लोग उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो तो साटा एस एस डी तो होनी ही चाहिए। वो आपके एप्लीकेशन जो ओपन होता है, आपका जो सिस्टम बूटअप होता है, उसमें वो काफ़ी हेल्प करता है। तो एस एस डी होना यहाँ पे ज़रूरी है। कितना स्पेस चाहिए वो आप लोग देख सकते हो अपने हिसाब से। I will recommend at least one twenty के अराउंड आप लोग ले लीजिएगा, उतना तो आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगी। अब अगर Display की बात करूँ तो Display पर यहाँ पर आप लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो। आपको एकदम कलर एक्यूरेट नहीं चाहिए, आपको एकदम परफेक्ट Display यहाँ पर नहीं चाहिए, तो आप लोग यहाँ पे Display पे कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो। अनटिल एंड अनलेस यहाँ पर आप लोग एडिटिंग के लिए भी प्लान कर रहे हो कि आपको वीडियो एडिटिंग या फोटो एडिटिंग भी करनी है, तो फिर आपको Display में इन्वेस्ट करना चाहिए। नहीं तो आपको blogging में एज सच यहाँ पर कुछ बहुत ही ज़्यादा अच्छे Display की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। Display पर यहाँ पर हम लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। Then आता है यहाँ पे हमारे पास Keyboard. Keyboard उसके काफ़ी अच्छे होने चाहिए, आप उस पर कंफर्टेबल होने चाहिए और उस पर आपकी टाइपिंग स्पीड्स भी अच्छी होनी चाहिए। तो Keyboard आप लोग एक बार यूज़ करके देख लीजिएगा, जो भी आपको Keyboard अच्छे लगे उसी Keyboard में इन्वेस्ट करिएगा। Then आता है हमारे पास Battery backup. अगर हम लोग लेते हैं laptop तो now battery backup is a personal choice. मेरे हिसाब से अगर आप लोग एक ही जगह पे कर रहे हो काम तो Battery backup ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, लेकिन अगर आप लोग काफ़ी ट्रैवल कर रहे हो तो फिर आप लोग Battery backup की तरफ देख सकते हो। लेकिन मेरे हिसाब से blogging में एट प्रेजेंट अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हो तो चूज़ परफॉर्मेंस ओवर बैकअप, कि परफॉर्मेंस अच्छी मिलनी चाहिए, बैकअप भले ही उतना अच्छा नहीं मिले, परफॉर्मेंस अच्छी मिलेगी तो आप लोगों को ज़्यादा फायदा होगा। Speakers की बात करूँ तो Speakers यहाँ पे इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। Mouse की बात करूँ तो एक्सटर्नल Mouse आप लोग ले सकते हो अगर आप लोग laptop ले रहे हो तो, एंड विंडोज़ के जो लैपटॉप्स आते हैं उसके Mouse पैड मुझे कभी इतने अच्छे नहीं लगे, तो एक एक्सटर्नल Mouse में आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो if you are buying a laptop. Then एक बहुत बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि आप laptop लें या पीसी लें, तो मेरे हिसाब से अगर आप लोग blogging कर रहे हो तो laptop ज़्यादा बेटर चॉइस रहेगी। पोर्टेबिलिटी भी यहाँ पर आपको मिल जाती है, और अगर आप लोग वीडियो एडिटिंग या फिर गेमिंग भी प्लान कर रहे हो तो शायद से पीसी एक बेटर ऑप्शन रहेगा। अब इसमें से Priority कहाँ है, कहाँ पर आपको सबसे पहले इन्वेस्ट करना चाहिए? तो मेरे हिसाब से, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से जितना मैंने यूज़ किए हैं, जितने सारे मैंने डिवाइसेस यूज़ करे हैं, सबसे पहले यहाँ पर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर देखना चाहिए वो है Storage की तरफ। Storage में क्या एसएसडी है, एसएसडी बहुत मैटर करती है। एसएसडी से आपके जो एप्लीकेशन ओपनिंग और क्लोजिंग टाइम है वो काफ़ी फ़र्क आपको उसमें विजिबल देखने को मिलेगा। तो क्या एसएसडी है, साटा या एनवीएमई कोई भी चल जाएगी। Then second is RAM, D D R four eight G B is minimum. फिर आता है हमारे पास Processor. सो इन तीनों चीज़ों पे आप लोग सबसे पहले यहाँ पर इन्वेस्ट करिए। एंड आपको यहाँ पर ओवर बजट जाने की ज़रूरत नहीं है, जितना आपका बजट है आप लोग उस हिसाब से देख लीजिए। And once you start earning something उसके बाद आप लोग यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब मैं अगर अपने यहाँ पर कुछ सजेशन दूँ तो मैं एट प्रेजेंट मैंने मेरे पास यहाँ पर laptop के मॉडल्स नहीं है स्पेसिफिकली कि ये वाला लिंक है, ये वाला मॉडल आप लोग जाके परचेज कर लो, लेकिन इन जनरल जो blogging के लिए अच्छे लैपटॉप्स माने जाते हैं, जितना मैंने रिसर्च किया अभी तक, मैं आपको उसके मॉडल नंबर बता देता हूँ, आप उसके ऊपर थोड़ी और रिसर्च कर लीजिएगा। तो सबसे पहला यहाँ पर एसर स्विफ्ट, वो भी एक अच्छा laptop रहता है, लाइट वेट रहता है, it is good. Then Lenovo के S three four zero, S five four zero, ये दोनों अच्छे लैपटॉप से आप इनकी भी तरफ देख सकते हैं। Then Asus की वीवो बुक, वो भी आप लोग देख सकते हैं। एंड ZenBook भी है, लेकिन ZenBook यहाँ पर थोड़ी एक्सपेंसिव साइड पे चली जाती है। और अगर आपको एक्सपेंसिव साइड पे जाना ही है, अगर आपका नाइन्टी थाउजेंड तक का बजट है तो उसमें बेस्ट है मैकबुक एयर एम वन, आप लोग वो ले लीजिए, आपको किसी विंडोज़ laptop की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। So that's all for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.